उदाहरण नौ, चार क्रमागत समपूर्णांक संख्याएँ ज्ञात कीजिए यदि प्रथम तीन संख्याओं का योग चौथी संख्या से आठ अधिक है। उदाहरण नौ। उदाहरण नौ का हम हल देखते हैं। तो देखिए बच्चों, प्रश्न में यह कहा गया है कि चार क्रमागत समपूर्णांक संख्याएँ, इनमें प्रथम तीन का योग जो दिया है वो चौथी संख्या से आठ अधिक है। तो ध्यान देने से हमें समझ में आता है कि चार क्रमागत समपूर्णांक संख्या मतलब पहले हम समपूर्णांक संख्या क्या होती है देख लें। तो क्योंकि समपूर्णांक है तो हम क्या लिखेंगे उसे? दो एक्स, क्योंकि कोई भी संख्या, कोई पूर्णांक जिसमें यदि दो का गुणा हो तो हम उसे समपूर्णांक कह सकते हैं। इसके बाद बात कही गई है चार क्रमागत समपूर्णांकों की। तो यदि पहला समपूर्णांक हम दो एक्स ले रहे हों तो दूसरा कैसा होगा? बिल्कुल इसको दो जोड़ने पर हमें प्राप्त होगा। तो दूसरा जो हमारा समपूर्णांक होगा वो दो एक्स धन दो हो जाएगा। इसके बाद अगला जो होगा वो पुनः दो जोड़ने पर प्राप्त होगा, यानी कि दो एक्स में दो बार दो जोड़ने पर तो मिलेगा दो एक्स धन चार। इस प्रकार हमें अभी कितनी प्राप्त हो गई समपूर्णांक संख्या? पहली, दूसरी, तीसरी और चौथा भी हमें ढूंढना है तो वो हो जाएगा बिल्कुल इसी तरीके से दो अधिक करने पर दो एक्स धन छः। तो इस प्रकार ये जो हमें प्राप्त हो रही हैं ये हैं चार क्रमागत समपूर्णांक संख्याएँ। अब हम देखते हैं कि इन जो संख्याएँ जो हमारे पास है इनके बीच क्या संबंध दिया हुआ है। यह कह रहा है कि प्रथम तीन का योग, यानी कि ये जो तीन हमारे पास समपूर्णांक संख्याएँ हैं इनका योग जो है ये चौथी संख्या से आठ अधिक है। अब इस कथन को यदि हम समीकरण रूप में लिखेंगे तो किस प्रकार दिखाई देगा? देखिए, पहली संख्या, दूसरी संख्या और ये हुई तीसरी संख्या, इनका योग हमारी चौथी संख्या जो कि है दो एक्स धन छः, इससे आठ अधिक है, यानी इसमें हमें कितना जोड़ना होगा? आठ। इस प्रकार यह गणितीय समीकरण के रूप में हमें दिखाई दे रहा है। अब इसे हल करना है, यानी कि हमें x का मान निकालना है। यदि हमारे पास x प्राप्त हो गया तो हम चारों संख्याएँ निकाल सकते हैं। तो चलिए इसके हल की तरफ आगे बढ़ते हैं। पहले कोष्टकों को हम खोल लें।
धन चार बराबर दो एक्स धन छः धन आठ। अब करना क्या होगा? जैसे कि हमने समीकरण हल करना सीखा, समान पदों को हम जोड़ लेंगे। तो समान पदों को जोड़ेंगे। देखिए समान पद हमें कौन-कौन से दिखाई दे रहे हैं, हम इसे अंडरलाइन कर लेते हैं। इस पक्ष में हमने देखा कि हमें छः एक्स और अब ये दो पद यानी कि छः। उसके बाद इस पक्ष में देखें तो दो एक्स और ये दोनों पद जोड़े जा सकते हैं, यानी कि हमें मिलेगा छः और आठ जो चौदह। चलिए इसे आगे हल करते हैं। चलिए हल को हम आगे देखते हैं और हमें जो पद प्राप्त हुआ था वह था छः एक्स धन छः बराबर दो एक्स धन चौदह। इसे हल कर लेते हैं। इसके लिए हम दोनों पक्ष में देखिए x के पद हैं, उन्हें पक्षांतर करके हम एक तरफ ले आते हैं। तो छः एक्स क्योंकि ये धन में है तो इस तरफ आएगा ऋण दो एक्स। उसी प्रकार जब छः का पक्षांतर होगा तो क्योंकि वो धनात्मक है इधर तो यहाँ पे हमें मिलेगा ऋण छः। चलिए आगे हल करें। छः एक्स में से दो एक्स हम घटाएंगे तो मिलेगा चार एक्स और चौदह में से छः घटाने पर हमें मिल जाएगा आठ। अब अंतिम पद करना क्या होगा, समानता के नियम के चौथे नियम से हम यहाँ पर इसमें दोनों पक्षों में चार का भाग दें तो हमें मिलेगा चार एक्स बटे चार बराबर आठ बटे चार, यानी कि इसको हल करने पर चार एकम चार, चार एकम चार, इस तरफ चार एकम चार और चार दूनी आठ, हमें मिला x बराबर दो। तो अब समीकरण को हल करके हमें x बराबर दो प्राप्त हुआ है। इसकी सहायता से हम जो हमारी चारों समपूर्णांक संख्याएं थी उनको ज्ञात कर सकते हैं। तो चलिए आगे हल करेंगे। हमें प्राप्त हुआ था x बराबर दो, जिसकी सहायता से हम चारों समपूर्णांक संख्याएं जो है वो निकाल सकते हैं। पहली हमने मानी थी समपूर्णांक संख्या दो एक्स, तो संख्या क्या मिलेगी, दो गुणित दो यानी कि चार। अगली दो एक्स धन दो यानी कि दो गुणित दो धन दो बराबर हमें मिलेगा छः। और इसी प्रकार दो हम आगे बढ़ाते जाएं तो हमें चारों जो संख्याएं हैं वो मिल जाएंगी। चलिए सभी को हल कर लें। दो गुणित दो धन चार बराबर आपको मिलेगा यहाँ आठ और अगली जो होगी वो हो जाएगी दस। तो इस प्रकार आपको जो संख्याएं मिली हैं, जो चारों समपूर्णांक संख्याएं मिली हैं, संख्याएं होंगी चार, छः, आठ और दस। इस प्रकार यह प्रश्न जो है वो हल हुआ।